हेलो नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalkss. ये तो आप अच्छे से जानते हैं मित्रों कि आज का ज़माना सोशल मीडिया का ज़माना है। गली गली में कुकुरमुत्ते की तरह web series उग आती है और हर web series कमोबेश एक ही जैसी रहती है, या तो गाली गलौज रहती है, गोलीबारी होती है या न्यूडिटी फूहड़पंती, जैसे वो संजय लीला भंसाली ने अभी करोड़ों का वो कचरा जीरा मंडी बना करके रख दिया है। बताइए, कंटेंट के नाम पर शून्य बटे सन्नाटा, लेकिन लहंगे जो पहनाए गए हैं उनके ऊपर करोड़ों फूक दिए गए हैं। तो ऐसी फूहड़पंती, न्यूडिटी, कचरे से भरपूर web series के ज़माने में एक panchayat है जो कहीं ना कहीं आपको अंदर से सुकून दे करके चली जाती है। उसी panchayat का season 3 आ चुका है और यदि आपने panchayat का सीज़न 2 देखा है तो आपको अच्छे से पता होगा कि panchayat का सीज़न 2 कहाँ पर ख़त्म होता है। जहाँ से वो सीज़न खत्म होता है वहीं से panchayat का सीज़न नंबर 3 शुरू होता है। इस सीज़न में आपको कुछ नए कैरेक्टर्स भी देखने को मिलते हैं। सामान्य तौर पर जो फिल्में बनती हैं या जो web series होती हैं उनमें प्राइमरी कास्ट को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस, तवज्जो दी जाती है। प्राइमरी कास्ट की शेडो में जो सेकेंडरी कास्ट होती है ना वो छुप सी जाती है, लेकिन panchayat का ये जो season 3 है इसमें आपको 3-4 नए कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं जो कि सेकेंडरी कास्ट में है। लेकिन आप यकीन माने या ना माने, ये जो सेकेंडरी कास्ट में जो कुछ कैरेक्टर्स हैं, जैसे कि मैं कुछ नाम ले लेता हूँ, एक बम बहादुर, एक जगमोहन, उसकी दादी, ये जो, जो चंद्रकिशोर विधायक, उसके <laughs> जो भाड़े के जो तो गुंडे रहते हैं बबलू डबलू, और towards the end of the season आपको देखने को मिलता है च-, चंद्रकिशोर यानी कि विधायक जी के गुरु जी, जो कि स्वानंद किरकिरे हैं एक्टर। तो ये 3-4 जो नाम हैं ये मतलब इतने ज़बरदस्त कैरेक्टर्स हैं कि जो लीड कास्ट है, चाहे सचिव जी कहें या मंजू देवी कहें या प्रधान जी या रिंकी या विकास या प्रहलाद चा, हालांकि प्रहलाद चा जो है वो तो भाई इस सीज़न की मतलब बैकबोन है। पूरा ये जो सीज़न है ये उनके इर्द गिर्द घूम रहा है। इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ ना तो इस सीज़न को अगर अपने शोल्डर पर किसी ने रन किया तो वो प्रहलाद चा, और उनके बाद विधायक और बन राकस। अरे भाई साहब, बन राकस की जो नई तिकड़ी जमी है वो अपना विनोद, जिसके घर पर टॉयलेट की वो सीट लगवाई थी सचिव जी ने, प्रधान जी ने, और वो माधव, माधव जिसकी की बकरी खो जाती है। अब चूंकि सचिव जी ने पिछले सीजन में पूरे गांव में सीसीटीवी लगवा दिया था तो सीसीटीवी के थ्रू उसकी बकरी उसे मिलती है। कहने का मतलब है कि वो विनोद और वो माधव, जिन्हें इनडायरेक्ट कहें या डायरेक्ट कहें, दोनों ही वे से सचिव जी और प्रधान जी ने मदद करी थी आउट ऑफ द वे जा करके। अब वो दोनों विनोद और माधव उस एहसान को भुला करके बन राकस की बातों में आ चुके हैं और सचिव जी और प्रधान जी से अननेसेसरी उन्होंने एक दुश्मनी या ये कहें एक लड़ाई मोल ले ली है बन राकस की बातों में आकर। तो जैसा कि इस सीज़न के trailer से एस्टेब्लिश हो चुका था कि ये सीज़न काफ़ी इंटेंस होने वाला है, इस बार भर भर के पॉलिटिक्स है और गांव देहात में जैसे प्रधानी के चुनाव होते हैं तो गोलीबारी भी आपको देखने को मिलती है और गाँव में जिस तरह से साजिश होती है, और साजिश तो आपने देखा पिछले 2 सीज़न से ये ब-, भूषण जो है वो साजिश चला ही रहा है, हाथ में खैनी चबाते चबाते देख रहा है ना विनोद। इस सीज़न में विनोद को अच्छे खासे डायलॉग दिए गए हैं, माधव को भी अच्छे डायलॉग हैं, और ये जो 3 की तिकड़ी है इसमें क्रांति देवी भी आ जाती हैं, तो ये चांडाल चौकड़ी बन जाती है। अब ये चांडाल चौकड़ी भर भर के प्रधान जी की राह में रोड़े अटकाना चाहती है, कांटे लगाना चाहती है। जब जब ये लोग प्रधान जी के लिए गड्ढा खोदते हैं, कुछ ऐसा हो जाता है कि उस गड्ढे में यही लोग गिर पड़ते हैं। ये आपने पिछले सीजन में भी देखा, यही बात आप इस सीज़न में भी देख रहे हैं। इस सीज़न में जो तमाम कैरेक्टर्स हैं, जैसे कि मैंने नाम दिए बम बहादुर वगैरह, उनके साथ साथ आपको एक नया घोड़ा भी देखने को मिलता है। और ये जो घोड़ा है ना मित्रों, इस घोड़े को आप कम मत समझिए। ये जो panchayat season 3 में जो महाभारत हो रही है, ये घोड़े के ऊपर ही हो रही है। हालांकि घोड़े से पहले एक कबूतर भाई गेस्ट अपीयरेंस में आता है, लेकिन बहुत अच्छा इम्पैक्ट छोड़ के चला जाता है। तो घोड़ा, कबूतर और ये जो फुलेरा गांव की जो सड़क है, और इसी सड़क से आता है गांव के अंदर नया सचिव, जो कि सचिव कम आग में भुना हुआ सस्ता संबित पात्रा ज़्यादा लगता है। तो घोड़ा, कबूतर और सस्ता संबित पात्रा ये भी काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करके जाते हैं इस सीरीज़ के अंदर। साथ ही साथ सीज़न वन में जो चक्के वाली कुर्सी थी उसके पीछे दीवाना था गणेश, रवीना का पति, वो भी यहाँ पर छोटे से रोल में है और काफ़ी इम्प्रेस करके जाता है। जैसा कि मैंने ऑलरेडी कहा कि सपोर्टिंग कास्ट में जो भी एक्टर्स हैं भाई, मतलब वो तो छा गए हैं। एक जो दादी है दमयंती जी, जो कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत मुफ्त में घर लेना चाहती हैं, क्या एक्टिंग की है। और जगमोहन उनका जो पोता है, ये जो छोटे छोटे कैरेक्टर्स हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस करके जाते हैं। वहीं लीड कास्ट के ऊपर आ जाए तो Raghubir Yadav, Neena Gupta जी, प्रधान जी और प्रधानपति के रूप में आ हा हा भाई उनके बारे में तो क्या ही बोला जाए। और सचिव जी यानी कि अभिषेक त्रिपाठी उर्फ Jitendra Kumar, जो कि इस सीरीज़ के हीरो हैं, वो सीज़न वन से एमबीए की तैयारी कर रहे हैं, अब तक उनका एमबीए पूरा हो नहीं पाया। अब एमबीए के एग्ज़ाम का तो पता नहीं है, लेकिन मोहब्बत के एग्ज़ाम में सचिव जी जो हैं वो रिंकी के साथ टॉप करने की पूरी तैयारी में है। रिंकी और सचिव जी का मतलब वो क्रश पंती जो होता है ना, देख करके भागना हेडपम्प से, उसके चाय लेकर के आना, बुक्स, मतलब इनका ये रोमांच जो है वो पनपता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर मैं ये कहूँ ना कि season 3 का अगर कोई वाकई में हीरो है तो वो प्रहलाद शाह हैं। उनके इमोशंस, एक्सप्रेशन, जिस तरीके से वो अम्मा को एक बड़े से घर में लेकर के जाते हैं, समझाते हैं कि देखा अम्मा इतना बड़ा घर है लेकिन रहने के लिए कोई नहीं है, तो काहे इतना सब कुछ कर रही हो। और जिस तरह से डीएम ऑफिस में वो बोलते हैं मंजू देवी को कि सचिव जी को अगर चार पाँच महीने के बाद जाना है तो चार पाँच महीने के बाद चले जाएं, समय से पहले कोई नहीं जाएगा। भाई ये लाइन जो है ना कहीं ना कहीं आपको अंदर तक तोड़ करके रख देती। तो मेरी नज़र में तो प्रहलाद शाह इस सीज़न के हीरो हैं। वहीं जो विलन है, अरे भैया वो तो विधायक है, और विधायक भी मतलब क्या पंच लाइन्स देता है और थोड़ी बहुत वो गाली निकालता है, मुझसे मज़ा आता है। वो जो बबलू डबलू आते हैं उसके बम बहादुर के पैर तोड़ने के लिए, वो सीन भी मतलब too good, mind blowing scene है ये बबलू डबलू और वो बम बहादुर। फिर वो बम बहादुर भगता है, उसके पहले गाँव में शांति समझौता, शांति का प्रस्ताव, गो कबूतर गो, गो कबूतर गो, और फिर विधायक का वो मटन रहता है, नहीं नहीं हम मटन तो नहीं खाएंगे, पशु प्रेमी बन चुके हैं, चलो ठीक है थोड़ा थोड़ा हमको दे देना, ग्रेवी खा लेंगे। ये कुछ सीन हैं जो कि कॉमेडी भी देते हैं, और साथ में वो गणेश जिस तरह से घोड़ा लेने जाता है। बट अगर हम ओवरऑल देखें तो इस सीज़न में कॉमेडी उतनी नहीं है जितनी कि पिछले दो सीज़न में थी। यहाँ पर मामला काफ़ी इंटेंस है, काफ़ी ज़्यादा सीरियस है, और जिस मोड़ पर ये जो सीज़न खत्म होता है वहाँ से पता चल जाता है कि अब ये जो प्रधानी का जो इलेक्शन है भाई ये बहुत ज़्यादा इंटेंस होने वाला है। सीज़न के टुवर्ड्स द एंड गोलीबारी भी होती है। अब गोली किसने चलवाई, इसके पीछे विधायक, इसके पीछे भूषण या कौन है कौन नहीं है, ये जांच का विषय हो सकता है। बट टुवर्ड्स द एंड जिस तरह से मारामारी दिखाई गई है, आई थिंक लॉकडाउन के टाइम पर आपने बैटल ऑफ बागपत देखा था, बिल्कुल मुझे लग रहा है कि वही सीन यहाँ पर कट कॉपी पेस्ट कर दिया गया है। और एंड में जिस तरह से ये लोग एक दूसरे को मार रहे हैं, कोई गन्ने से मार रहा है, कोई डंडे से, कोई चाय का भगोना फेंक फेंक के मार रहा है, वो सीन काफ़ी कैजुअली शूट किया गया है। क्लियरली अगर आप स्लो मोशन करके देखेंगे तो आपको ईजिली दिख जाएगा कि मार नहीं रहे, एक दूसरे को दूर से निकाल ली वो लाठी वगैरह। और बाद में जिस तरह से जेल के अंदर इन सबको बैठे दिखाया गया है, ये बिल्कुल वो बैटल ऑफ बागपत जो था <laughs> लॉकडाउन के टाइम पर, बिल्कुल वैसा का वैसा सीन है। और जब ये सीज़न खत्म होता है तो खत्म हो उसके पहले ये जो सचिव जी हैं ये बनारस में अपनी एग्जाम देकर के आ चुके हैं, लेकिन उनके जाने से पहले गांव में गोलीबारी भी होती है। हालांकि ये तो बच जाते हैं, लेकिन सचिव जी के जो खासम खास प्रधान जी, उनको एकदम शोल्डर के पास में गोली लगी हुई है। हालांकि जिस तरह से डायरेक्टर दीपक कुमार मिश्रा ने आखिरी के जो सीन दिखाए हैं, जैसे कि मंदिर में ये सचिव जी और ये सब प्रार्थना कर रहे हैं कि एग्जाम अच्छे से निकल जाए, ये लोग इधर से निकलते हैं, उधर भूषण फोन पर किसी से बात करता है और दो तीन फ्रेम के बाद ही गोलीबारी की घटना होती है। हालांकि शक विधायक के ऊपर है, विधायक मना करता है कि नहीं भैया हमने तो गोली नहीं चलवाई। गोली किसने चलवाई है, क्यों चलवाई है, इसका जवाब तो आपको अगले सीजन में ही देखने को मिलेगा मित्रों। ये सब देख करके मेरे को पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि ये जो गोलीबारी, इसमें विधायक का या भूषण का हाथ तो नहीं है, क्या पता प्रधान जी ने खुद ने ही कोई एक स्क्रिप्ट प्लान करी हो। क्योंकि इस सीज़न में हमने देखा, पीछे के सीज़न में भी देखा कि जब जब प्रधान जी एकदम मतलब नेगेटिव लाइट में आ जाते हैं, उनके साथ सब गलत होने लगता है, सडनली कुछ ऐसा होता है कि पूरी जो सिंपैथी है वो प्रधान जी का जो ग्रुप है उस ग्रुप को मिल जाती है। हमने पिछले सीज़न में देखा जब विधायक का वर्चस्व हावी हो जाता है, सडनली जो डायरेक्टर रहते हैं वो राहुल पांडे को शहीद करवा देते हैं, सडनली सारी सिंपैथी वगैरह सब कुछ प्रधान जी को मिल जाता है। और इस सीज़न में भी आपने देखा है कि वो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत गाँव वाले प्रधान जी के ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि तुम पश्चिम वालों को ज़्यादा मकान दे रहे हो, पूरब वालों को मकान नहीं दे रहे हो, तुम्हारी वजह से विधायक से भी पंगा हो गया है, सड़क नहीं बन पा रही है। तो कई सारे लोगों के रडार पर आ चुके हैं प्रधान जी। आप प्रधान जी को सिंपैथी दिलाने के लिए या फिर बाजी उनके पक्ष में करवाने के लिए ये गोलीबारी जो है वो प्लान की गई है। अदरवाइज़ आप खुद सोचें कि ये जो नूबड़े शूटर थे ये कहीं पर किसी को भी गोली मार सकते थे। आ, विकास को नहीं मारी, प्रहलाद चा को नहीं मारी, दीवारों पर गोली मार दी, खाली ज़मीन पर गोली मार दी, और एंड एंड में ये लोग प्रधान जी के एकदम ठीक सामने आ जाते, चाहते तो सिर में मार सकते थे, पेट में मार सकते थे, दिल में मार सकते थे, कहीं भी मार सकते थे, लेकिन इतनी पास से पॉइंट ब्लैंक से ये लोग शोल्डर पे तक की गोली मारते हैं। भाई इतना मतलब इतना तो समझ में सबको आ जाता है कि ये गोलीबारी किसने प्लान करी है। ये ये मेरा मानना है, मेरा ऑब्जर्वेशन है। आपके क्या ऑब्जर्वेशन है जिस तरह से ये सीज़न गया है, जिस तरह से लीड कास्ट बैकफुट पर है, लेकिन जो सेकेंडरी कास्ट है बम बहादुर कहें या जगमोहन कहें, उसकी अम्मा कहें या खुशबू कहें, या जो विधायक के जो गुरु हैं स्वानंद किरकिरे, थोड़ी देर के लिए वो आते हैं, अच्छा सा टोचन दे करके चले जाते हैं। डीएम मैडम, वो पुलिस इंस्पेक्टर और जो सचिव जी के जो बॉस हैं, सेकेंडरी कास्ट ने काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया है और इन सब के ऊपर प्रहलाद चा उनकी खामोशी बहुत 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 कुछ बयां करके चली जाती है। क्या कहना आपका इन सारी बातों के बारे में, comment करके अवश्य बताइएगा। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.